फ्रेंड्स, आप लोग जानते होइएगा भली भांति आयुष्मान भारत क्या होता है। आयुष्मान भारत एक ऐसा कार्ड है जो कि आपको पाँच लाख तक फ्री में इलाज कराने के लिए प्रावधान किया जाता है। ये सेंट्रल सरकार के तरफ से चलाया जाता है। इसका लगभग लगभग सभी शहरों में आपका इलाज कराने के लिए फ्रेंड्स वहाँ पे हॉस्पिटल जो कि लिस्टेड है। जो ये जो कार्ड कैसे बनेगा इसी के बारे में हम आज बात करेंगे। मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं An Helping को। तो फ्रेंड्स, An Helping में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बात करेंगे आज मोबाइल से कैसे आपको ayushman bharat card सर्च करना है, कैसे उसका केवाईसी करना है, कैसे डाउनलोड करना है, या फिर अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप अपने अपने गांव के माध्यम से भी सर्च करके मंगा सकते हैं और उसमें खोज सकते हैं कि मेरा नाम है या नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
दोस्तों, आयुष्मान भारत के जब भी आपको फ़ायदे लेने हैं, चाहे जो भी है आयुष्मान भारत के संबंधी कोई भी अब कार्य होंगे वो इस वेबसाइट से अब कार्य होंगे। जैसे कि ऐड करना, नाम को ऐड करना, या फिर आप ई के वाई सी करना, या फिर अपना स्टेटस चेक करना, या फिर आप डाउनलोड भी करेंगे तो इसी वेबसाइट से। ये नया पोर्टल लॉन्च किया है जो कि पहले वाले से बहुत ही बेहतर है। तो फ्रेंड्स चलिए फ्रेंड्स इसको समझते हैं और एक्सप्लोर करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले लॉगिन अस मिल रहा है, तो हम इंडिविजुअल जैसे कि बेनिफिशरी जो कि हम लॉगिन करेंगे। अगर ऑपरेटर है कोई सीएससी ऑपरेटर है तो यहाँ से ऑपरेटर वाला यहाँ पे ऑप्शन करके वो पहले साइन अप करेंगे, उसके बाद यहाँ से लॉगिन करेंगे। तो अभी हम फिलहाल बेनिफिशरी वाले में से लॉगिन करते हैं। उसके बाद हम बता दें फ्रेंड्स, अगर कोई भी सीएसपी वाले हैं या वसुधा केंद्र वाले हैं तो उनके लिए सबसे बड़ा होता क्या है फ्रेंड्स, उनके पास एक डाटा होना चाहिए कि आपका केवाईसी हुआ है या आपका बना है, आयुष्मान भारत में लिस्ट में नाम है या नहीं है, ये सबसे चेक करने के लिए। तो सबसे पहले हम आपके जो भी सीएसपी भाई हैं उनसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि ये जो वेबसाइट है पहले इस पे आएंगे, ठीक है। अपना द्वार आयुष्मान, ये आपको दिख जाएगा यहाँ पे अपना द्वार आयुष्मान। तो ये आपका यहाँ पे भी वेबसाइट है, ये आप हम लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, वहाँ से आप चेकआउट कर लीजिएगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पे आपका अपना मोबाइल नंबर को डालना है। उसके बाद गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे हम। गेट ओटीपी पर क्लिक कीजिएगा तो आपके फ़ोन पे एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी को डालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप कैप्चा को फिल करेंगे। कैप्चा डालने के बाद लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपका देखिए नंबर शो हो रहा है और यहाँ पे इस प्रकार से डाउनलोड डाटा रिपोर्ट खुलेगा। तो यहाँ से आपका जो भी स्टेट है वो स्टेट को पहले सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आपका जो भी ब्लॉक है वो ब्लॉक सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है आपका गांव, तो कौन सा गांव को आप डाटा लेना चाहते हैं उस गांव को सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपका जो भी जिस भी पंचायत में आपका सीएसपी सेंटर है उस पंचायत का पूरा लिस्ट निकाल सकते हैं, या तो आप उस गांव में जाकर कैंप लगा सकते हैं, या फिर आप जो भी है उनको कॉल कर सकते हैं, या संबंधी है तो उनको बुलाकर आप उनका आयुष्मान भारत प्रोवाइड करा सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे हम किसी भी गांव का रैंडमली किसी भी गांव का डाटा एक ले लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद देखिए यहाँ पे आपको एक पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन खुलकर आ जाएगा। इस पर हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद ये पीडीएफ मेरा डाउनलोड हो गया है, इसको हम चेक करेंगे। तो चेक करने के बाद देखिए पूरा गांव का जितना भी उस गांव में आयुष्मान भारत में लिस्ट में नाम है उनका यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, ये पर्टिकुलर पूरा गांव का लिस्ट है तो आप इस गांव को लिस्ट कर लेकर आप कैंप लगा सकते हैं। बहुत ऐसे लगभग सत्तर परसेंट ऐसे हैं जिस गांव में अभी तक आयुष्मान भारत में लिस्ट में नाम तो है लेकिन उनका आयुष्मान भारत बना नहीं है। तो इस प्रकार से आप मोटा कमाई भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे पार्टिकुलर कोई भी नाम सर्च करना है तो कंट्रोल एफ करके आप सर्च कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे हमने सर्च किया तो ये आपका जो कि ये आ जाएगा डाटा। और यहाँ से आपका ये जो आयुष्मान भारत जो कि फैमिली आईडी है यहाँ से ये शो हो जाएगा। आप इसे भी कॉपी करके देखिए आगे इसका भी यूज हो सकता है। जैसे इसको हम कॉपी कर लिए, अब चलते हैं हम यहाँ पे जो कि beneficiary dot N H A dot G O V dot in पे, ठीक है, ये Official Website है आयुष्मान भारत का। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे हम लॉगिन करेंगे। अगर csc वाले हैं तो ऑपरेटर अपना साइन अप करेंगे पहले, उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करेंगे। हम अभी फिलहाल बेनिफिशरी सभी लोगों के लिए हम बता रहे हैं, इसलिए हम बेनिफिशरी लॉगिन कर रहे हैं। अपना मोबाइल नंबर डालिएगा और यहाँ से वेरीफाई पे क्लिक कीजिएगा तो एक आपके फ़ोन पे ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी डालने के बाद उसके बाद नीचे कैप्चा शो हो रहा है, इस कैप्चा को भी हम फिल करके लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही लॉगिन कर लीजिएगा तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड खुलेगा। यहाँ पे गेस्ट करके आ रहा है क्योंकि मेरा ये ऑपरेटर आईडी नहीं है। ये आप खुद से मोबाइल में या, या अपने लैपटॉप में जो भी है आपके पास सुविधा उसमें आप कर सकते हैं। तो आपके फ़ोन में भी डेस्कटॉप मोड इनेबल कर लीजिएगा, उसके बाद आप ये काम कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद यहाँ पे पी एम जे वाई रहने देंगे, उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे सर्च का कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे कि फैमिली आईडी, आधार नंबर, उसके बाद यहाँ पे आपका नाम और यहाँ पे पूरा गांव का भी रूरल है या उर्बन है उससे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि हमने देखा कि यहाँ पे जो आपके द्वार आयुष्मान यहाँ पे यहाँ से जो आईडी हमने फैमिली आईडी लिया है, इससे भी आप यहाँ से फैमिली आईडी पर क्लिक करके इसको यहाँ से पेस्ट करके आप सर्च कर सकते हैं। जैसे ही आप सर्च कीजिएगा तो उस फैमिली में जितना भी उनका कैंडिडेट है, नाम है, वो यहाँ पे शो हो जाएगा। अब देख पा रहे हैं कि यहाँ पे वेरीफाई है, वेरीफाई है, यानी कि ये दोनों गुणन का ये जो कार्ड बन चुका है। हो सकता है कि इनका केवाईसी ना होगा होगा तो यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक करके हम डाउनलोड कर पाएंगे। और उसके बाद इन लोगों का जो कि नहीं बना हुआ है तो इन लोगों का फ्रेंड्स बनवा सकते हैं या बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सर्च करना है, अगर नाम से भी सर्च करना है तो नाम से भी सर्च कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे रूरल सेलेक्ट करके अपने गांव का जो भी में आता है रूरल या अर्बन में, तो वो सेलेक्ट करके यहाँ से आपका सब डिस्ट्रिक्ट भी सेलेक्ट करना होगा जो कि तहसील होता है। उसके बाद यहाँ पे विलेज सेलेक्ट कर लेंगे, आपका गांव। गांव सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप पूरा गांव का भी यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ से एक दो तीन यहाँ पे देख पा रहे हैं और भी बहुत ज़्यादा पेज है। तो ये अगर इसमें अगर नहीं मिले आपको तो फ्रेंड्स आसानी से आपके द्वार आयुष्मान पर जाके ये पीडीएफ में आप खोज सकते हैं, ये आसान होता है। और यहाँ से फैमिली आईडी लेकर यहाँ पे डायरेक्ट आप पेस्ट करिएगा और आपका जो कि आप ही का डिटेल खुलेगा। तो यहाँ से हम एक डाटा को ले लेते हैं फ्रेंड्स। डाटा लेने के बाद यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये, ये आपका जो कि ऑथेंटिक्स वेरीफाइड नोट, जैसे कि यहाँ पे फैमिली में सबसे बड़ा जो होगा उनका वेरीफाई नहीं है, तो इसलिए इस प्रकार से दिखा रहा था। अब हम यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, इनका, इनका जो जिनका वेरीफाई हो गया है उनका डाउनलोड पे क्लिक करेंगे। अब देखिए जैसे ही डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा तो इनका आधार का चार डिजिट आपको लास्ट का शो होगा। उसके बाद यहाँ पे जैसे ही हम वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ टर्न ऑन कंडीशन आएगा, उसके बाद हम इसको अलाउ देंगे। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि फ्रेंड्स ये ओटीपी, तो ओटीपी यहाँ से भेजा जाएगा। ओटीपी जैसे ही आप ओटीपी पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे ओटीपी चला जाएगा उनको मोबाइल पर, और यहाँ पे ओटीपी डालकर ऑथेंटिक्स पर क्लिक करिएगा। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपका जो कि शो होगा। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये इनका जो कि फैमिली पूरा डिटेल है, इनको हम हाइड कर चुके हैं, ठीक है, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। अब इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड आएगा और यहाँ पे ई के वाई सी का भी ऑप्शन रहता है, ई के वाई सी भी कर सकते हैं या फिर फैमिली मेंबर को ऐड भी कर सकते हैं। और यहाँ से कार्ड डाउनलोड पे खुद ऑलरेडी रहेगा, तो आप किसी भी मेंबर के जिनका वेरीफाई हो गया है उन पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हम किसी भी एक रैंडमली किसी भी आदमी पर हम क्लिक किए, जैसे कि यहाँ पे टिक करने का ऑप्शन है, यहाँ पे टिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको कार्ड जो कि शो हो जाएगा। शो होने के बाद यहाँ पे सिंपली यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, ये कार्ड हमारे डेस्कटॉप में डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो सारे डाटा दिख रहे हैं, अब इनका हम ई के वाई सी करेंगे या फिर इसमें कोई भी चेंजेज करना है, जैसे कि मोबाइल नंबर अपडेट नहीं है तो मोबाइल नंबर आप अपडेट करिएगा, तो आप उन पर क्लिक करिएगा। जैसे कि ई के वाई सी रीडू ई के वाई सी पे क्लिक करेंगे हम। ई के वाई सी पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड खुलकर आ जाएगा। यहाँ पे कुछ डिटेल जो कि शो होगा और यहाँ पे आपसे तीन ऑप्शन में के वाई सी करने के लिए पूछा जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ई के वाई सी के जो माध्यम है वो आधार ओ टी पी से कर सकते हैं या फिंगरप्रिंट से कर सकते हैं या फिर आइरिस स्कैन से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम बता दें कि आपके पास अगर फ़ोन में कर रहे हैं तो आपके पास तो फिंगरप्रिंट नहीं होगा और आइरिस स्कैन नहीं होगा, तो आपके पास ओ टी पी का बेस्ट ऑप्शन है। आपके फ़ोन से जो कि आधार लिंक होना चाहिए, तो आप ये कर पाइएगा। अब जैसे ही आधार ओटीपी पर हम क्लिक करेंगे, अगर कोई सीएसपी वाले हैं तो इन दोनों का भी का लाभ उठा सकते हैं। अब हम यहाँ पे आधार ओटीपी पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपके सामने कुछ टर्म एंड कंडीशन आ जाएगा, इसको हम अलाउ देंगे। यहाँ पे चेक बॉक्स करके अलाउ देंगे। अलाउ करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, या आपके फ़ोन पे एक ओटीपी भेज दिया गया है, ये जो कि आधार ओटीपी होगा। यहाँ से आधार ओटीपी मेरे फ़ोन में आ गया है और यहाँ से हम इसको डाल देते हैं। डालने के बाद फ्रेंड्स आपका जो भी डाटा डाटा जो है आधार से फैच कर लिया जाएगा और यहाँ पे आपका जो कि सारा डिटेल जो कि शो हो जाएगा। और यहाँ पे जो फोटो दिख रहा होगा फ्रेंड्स, ये आपका आधार का ही फोटो होगा। और एक ऑप्शन भी मिल रहा है हमें अपना जो कि लाइव फोटो देने का। तो यहाँ से इसको हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। नीचे स्क्रॉल करने के बाद फ्रेंड्स देख पा रहे हैं कि ये जो है यहाँ पे कुछ अपडेट जो कि आपको देना होगा, करना होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आपको मोबाइल देना है। मोबाइल नंबर यस करेंगे, अगर अपडेट करना चाहते हैं तो ठीक है, अगर पुराने वाले भी मोबाइल अगर सही है तो आप नो भी कर सकते हैं, ठीक है। यस करेंगे, यहाँ पे मोबाइल नंबर को हम टाइप करेंगे और वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ओटीपी भेजा जाएगा मेरे फ़ोन पे, जो कि नए वाले फ़ोन पे। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ देंगे, उसके बाद यहाँ पे हम रिलीजन देंगे, उसके बाद यहाँ पे हम पिन कोड देंगे, स्टेट देंगे, उसके बाद यहाँ पे हम डिस्ट्रिक्ट देंगे। अब यहाँ पे रूरल है या अर्बन है इसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका तहसील जो कि सब डिस्ट्रिक्ट होता है वो उसको चयन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका गांव चयन करेंगे। उसके बाद हम सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपसे कहेगा कि आप सबमिट अभी नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपका अभी फोटो कंप्लीट नहीं हुआ है। तो आपको यहाँ से फोटो पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही फोटो पे क्लिक कीजिएगा तो फ्रेंड्स आपके सामने इस प्रकार से फोटो आपका, जैसे कि आपने वेब कैम लगा रखा होगा तो आपके सामने इस प्रकार से खुलकर आ जाएगा। तो अगर आप फ़ोन में कर रहे हैं तो आपका फ़ोन का कैमरा खुल जाएगा और उस कैमरा से भी आप फ़ोटो को क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही ये क्लिक हो जाएगा उसके बाद हम प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका फोटो जो कि यहाँ पे न्यू वाला अपडेट हो जाएगा। अब हम नीचे स्क्रॉल करके सबमिट कर लेंगे। जैसे ही सबमिट कीजिएगा तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आपका बेनिफिशरी अपडेट सक्सेसफुल का ऑप्शन आ जाएगा। अब हम इस पर ओके पर क्लिक कर लेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो मेरा डाटा है, यहाँ पे ये जो शो हो रहा है, देखिए नया फोटो अपडेट हो चुका है और यहाँ पे सारा डिटेल भी अपडेट हो चुका है। जो पहले था आधार का फोटो था, अभी मेरा लाइव फोटो हो गया है। अब फ्रेंड्स इस पर हम क्लिक करेंगे। अब इसको हम कार्ड को डाउनलोड करेंगे क्योंकि ये जो सारा कुछ अपडेट किए हैं हम ई के वाई सी के माध्यम से, तो हम इसको अपडेट करेंगे, डाउनलोड करेंगे, अपडेट करके अपडेट करके डाउनलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स इससे फ़ायदा हमें ये होगा कि हम किसी भी हॉस्पिटल में जाएंगे, कार्ड स्कैन होगा, वो बता देगा कि इनका ई के वाई सी हो गया है। बहुत लोगों का ऐसा भी है कि कार्ड तो बन गया है लेकिन के वाई सी कंप्लीट नहीं हुआ है।
अब तब जाते हैं वो अपने हॉस्पिटल में किसी भी कारणवश इलाज करवाने, तो वहाँ पे बताया जाता है कि ये कार्ड काम नहीं करेगा और कहता है कि ई के वाई सी करवाना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ई के वाई सी आप ऐसे करके डन कर सकते हैं। जैसे ही ये कंप्लीट हो जाए तो यहाँ से क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ नीचे कार्ड शो होगा जो कि अपडेट हो गया होगा वो वाला कार्ड, और उस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से डाउनलोड सक्सेस पर क्लिक करके यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये मेरे फाइल में आ चुका है। अब यहाँ से हम ओके कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये कैसा लगा? अभी फ़िलहाल फ्रेंड्स हम डाउनलोड करने का और ई के वाई सी का बताए हैं, जैसे कि मेंबर ऐड करने का भी ऑप्शन है, तो मेंबर ऐड करने के लिए हम आपको अगले वीडियो में प्रॉपर वीडियो ला देंगे, वहाँ पे कैसे मेंबर को ऐड किया जाता है। अगर मान लीजिए कि आपका घर में कोई छूट गया हो या फिर आपके घर में जब ये डाटा 2011 का है तो आपके घर में कोई बच्चा जन्म लिया हो या फिर आपके घर में कोई शादी वगैरह हुआ हो और मायके से यहाँ पे कोई औरत आई हो तो उनका ऐड कैसे करवाना है करना है, सारा कुछ अगले वीडियो में हम कवर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।